नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही कमाल का किचन टिप्स लेके आई हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है केले का छिलका। तो अक्सर करके केले को खा के और छिलके को सभी लोग फेंक देते हैं, लेकिन आज का जो ट्रिक है ना बहुत कमाल का है। तो इस तरीके के जो केले के छिलके होते हैं ना, उसको आपको क्या करना है, अपने चूल्हे के ऊपर इस तरीके से रख लेना है। और जो केले का छिलका होता है ना, वो इस, आप इससे ना बहुत अच्छे से अपने चूल्हे को क्लीन कर सकते हैं। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बस क्या करना है, यहाँ पे छिलके को लेना है और आपको छिलके को इस साइड करके, अंदर की साइड करके आपको इसके ऊपर अच्छे से मतलब लगाना है। इसके जो छिलके का जो भी अंदर का जो रस होता है ना, वो अच्छे से इस पे चूल्हे पे आपको इस तरीके से रगड़ना है ताकि आपका जो चूल्हा है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। इस तरीके से करने से जो भी इसमें दाग धब्बे होते हैं ना, वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। आपको धोने की ज़रूरत नहीं पड़ती होती मतलब पड़ता है। क्योंकि क्या होता है ना, जब भी भी आप चूल्हे को धोते हो, जैसे डेली अगर आप धोते हो ना पानी से तो पानी जो है ना आपके इसमें बत तो चला जाता है, जिसकी वजह से आपका इसमें से गैस जो है ना वो निकल नहीं पाती अच्छे से, प्रॉपर पूरा लग नहीं पाती है तो दिक्कत हो जाती है और फटा मतलब ख़राब भी हो जाते हैं पानी लगने की वजह से पानी अंदर चला जाता है। लेकिन अगर आप इस तरीके से मतलब ये हमेशा नहीं धोना चाहिए, धो रहे हो तो धोइए, लेकिन मतलब तो धोने से मतलब आपको धोना है तो धोइए, लेकिन ये है कि अगर आप बीच बीच में आपको इस तरीके से साफ़ भी करते रहने चाहिए। जैसे अगर हफ़्ते में आपने दो बार धो लिया, बाकी दिन आप इस तरीके से साफ़ करेंगे तो आपके लिए ही मतलब फ़ायदा होगा, जल्दी से ख़राब नहीं होगा। आपका जो चूल्हे का स्टैंड वगैरह होता है ना, वो जल्दी से ख़राब नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से केले के छिलके को रगड़ना है इसके ऊपर। उसके बाद देख सकते हैं इस तरीके से आपको किसी भी कपड़े से पोंछना है। आपको कपड़े को गीला भी नहीं करना पड़ेगा, बस आप इस तरीके से पोंछेंगे, बहुत अच्छे से देखिए क्लीन हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा चूल्हा अच्छे से क्लीन हो चुका है और इस तरीके से आप भी अपने चूल्हे को साफ़ कर सकते हैं और बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है, काफ़ी अच्छी चमक आने लगती है आपके चूल्हे से और आपको धोने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो इस तरीके से आप अपने चूल्हे को साफ़ कर सकते हैं। तो आई होप कि हमारी ये टिप्स आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। काफ़ी लोगों को पसंद आता है मतलब काफ़ी लोगों ने ट्राई कर चुका है मतलब किए हैं। अगर आपको भी लगता है तो आप भी कर सकते हैं। और मैं खुद इस तरीके से करती हूँ और बाकी जो मतलब हमारा चूल्हा जो है ना वो काफ़ी अच्छे से क्लीन हो जाता है। और केले के छिलके जो होते हैं ना वो काफ़ी हद तक अच्छे होते हैं। अगर आप चाहें तो उसको स्किन पर भी लगा सकते हैं। उसके अंदर का जो भी, जो रेशा होता है ना उसको आप निकाल के अपने फेस के ऊपर भी लगा सकते हैं। इससे दाग धब्बे जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं अगर आप इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो।
और दूसरा यहाँ पे जब भी, भी दूध अगर हम उबालते हैं ना तो दूध हमारा ऊपर आता है ना तो इस तरीके से दूध के ऊपर कलछुल कलछुल को रख देना है जिससे हम सब्जी या दाल निकालते हैं। इसके ऊपर हम इस तरीके से रख देंगे ना तो दूध अपने आप नीचे चला जाएगा बाहर नहीं निकलेगा दूध गिरता नहीं है। अगर आप इस तरीके से रखेंगे तो तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। इससे दूध बाहर नहीं निकलता है। आप सभी को पता है दूध का गिरना कितना मतलब अच्छा नहीं होता है ना कि अपने आपके तो है ना, इसलिए दूध को गिरना नहीं चाहिए। तो इस तरीके से अगर आप ये ट्रिक आजमाएँगे ना तो दूध बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरेगा और अपने आप मतलब पूरा अच्छे से पकने लगेगा। देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे कलछुल को रखा और दूध पूरा नीचे चला गया। तो इस तरीके से आप भी ट्राई कीजिए। अपने जब भी भी आप दूध को उबालिए ना तो इस तरीके को ज़रूर अपनाइए। इससे देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मतलब कलछुल में लगा हुआ है, लेकिन दूध बाहर नहीं गिरा है। तो आप इस तरीके से इस्तेमाल कीजिए, आपका भी मतलब तो बहुत ही कमाल का ट्रिक है। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। इस तरीके से अगर आप दूध उबालते हैं तो आपका दूध ख़राब मतलब गिरेगा नहीं। और दूसरा इस तरीके की जो भी तो इस तरीके के ड्राई फ्रूट सभी के घर में आते हैं। तो लेकिन आपको पता है अगर आप इसको इस तरीके से खाएँगे ना तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। ड्राई फ्रूट तो सभी लोग खाते हैं और ख़ास करके सबको ही ये फ़ायदा करता है, पर खाने खाने का तरीका अलग होता है। लेकिन जब जिस तरीके से मैं बना रही हूँ, अगर आप इस तरीके से इसको खाएँगे ना तो ये इतना ज़्यादा मतलब फ़ायदेमंद होगा ना आपके शरीर के लिए कि आप कुछ आपके घुटनों में अगर दर्द होगा, कमर में दर्द होगा, कैल्शियम की कमी होगी, सारी पूरी करती है अगर आप इस तरीके से आप बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको का तो यहाँ पे काजू को अलग कर लेना है। सबसे पहले आपको इस तरीके से अलग करने के बाद फिर आपको क्या करना है, इस तरीके से टुकड़े टुकड़े कर लेना है। आपको चाकू की मदद से आप टुकड़े कर सकते हैं, बाकी इसको आप इसी तरीके से रहने देना। तो बस आपको क्या करना है, यहाँ पे दूध अच्छे से उबल गया हो तो आपको उसमें डाल देना है और अच्छे से पकाना है इसको थोड़ी देर के लिए। और ये जब बहुत अच्छे से मतलब अभी हम इसमें डाल देते हैं ना तो फिर उसके बाद अभी हमको इसको उबालना भी है। तो थोड़ी देर तक अभी हम इसको उबालते हैं। जब ये अच्छे से पूरा पक जाएगा, खोल जाएगा ना, फिर आप इसको खाएँगे ना, इस चीज़ को खाने से बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा, आपकी सेहत भी बहुत अच्छी रहेगी। तो चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।